नमस्कार। प्रस्तुत कर रही हूँ शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखी हुई एक कहानी, मंदिर। दोस्तों, अगर आपको मेरे चैनल के कंटेंट अच्छे लगते हो तो मैं आपसे अनुरोध करूँगी कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड की हुई कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद। तो आइए सुनते हैं मंदिर। नदी किनारे एक गांव में कुम्हारों के दो घर थे। उनका काम था नदी से मिट्टी उठाकर लाना और सांचे में ढाल के उसके खिलौने बनाना और हाट में ले जाकर उन्हें बेच आना। बहुत दिनों से उनके यहाँ यही काम होता था और इसी से उनके खाने पीने, पहनने ओढ़ने का काम चलता था। औरतें भी यही काम करती थी, पानी भरती थी, रसोई बनाकर पति पुत्र आदि को खिलाती थी और आवा ठंडा हो जाने पर उनमें से पके हुए खिलौने निकालकर उन्हें आंचल से झाड़ पोंछ कर चित्रित करने के लिए मर्दों के हवाले कर देती थी। शक्तिनाथ ने इन्हीं कुम्हार परिवारों के बीच अपने लिए एक स्थान बना लिया था। यह रोगग्रस्त ब्राह्मण पुत्र अपने बंधु बांधव, खेल कूद, पढ़ना लिखना सब कुछ छोड़कर एक दिन इन मिट्टी के खिलौनों पर झुक गया। वह खपची की छुरी धो देता, सांचे के भीतर से मिट्टी निकालकर उसे साफ कर देता और उत्कंठित और असंतुष्ट मन से देखता कि खिलौनों का चित्रांकन कैसी लापरवाही से हो रहा है। स्याही से खिलौनों की भौवें, आंखें, होठ आदि चित्रित किए जाते थे। किसी की भवें मोटी हो जाती, किसी की आधी ही बनती, किसी के होठ के निचले हिस्से में स्याही का दाग लग जाता और किसी में कुछ और हो जाता। शक्तिनाथ बेचैन हो उत्सुकता के साथ अनुनय करता, सरकार भैया, इतनी लापरवाही से क्यों रंग रहे हो? सरकार भैया वह खिलौने रंगने वाले कारीगर को कहता था। वह उसी स्वर में हंसते हुए कहता, महाराज जी, अच्छी तरह रंगने में बहुत दाम लगता है। उतना दाम आजकल देता कौन है? एक पैसे का खिलौना चार पैसे में तो नहीं बिकेगा। बहुत कहने सुनने पर भी शक्तिनाथ इस विषय पर मात्र थोड़ी सी बात समझ सका कि एक पैसे का खिलौना एक ही पैसे में बिकेगा, चाहे उसकी भवे हो या न हो या आधी ही हो। दोनों आंखें चाहे एक सी हो या अलग सी हो, मिलेगा वही एक पैसा दाम। कौन नाहक इतनी मेहनत करे? खिलौने खरीदेंगे बच्चे, दो घड़ी उसे प्यार करेंगे, सुलाएंगे, बिठाएंगे, गोद में लेंगे, उसके बाद तोड़ ताड़ कर फेंक देंगे, बस यही तो करेंगे। शक्तिनाथ अपने घर से जो लाई चना अपनी धोती में बांध कर लाया था, उसका कुछ हिस्सा अब भी बंधा पड़ा था। उसे खोलकर बड़ा अनमना सा होकर चबाता चबाता और बिखेरता बिखेरता वह अपने टूटे फूटे मकान के आंगन में आकर खड़ा हुआ। उस समय घर में कोई नहीं था। बीमारी से परेशान बूढ़े पिता जमींदार के यहाँ मदन मोहन की पूजा करने गए थे। वहां से भींगे अरवा चावल, केले, मूली आदि भगवान पर चढ़ाया हुआ सामान बांध कर लाएंगे और बेटे को खिलाएंगे। घर का आंगन कुंड करवी और हरसिंगार के पेड़ों से भरा हुआ है। गृहलक्ष्मी के बिना घर में हर तरफ जंगल का नज़ारा दिखाई देता है। किसी तरह का करीना नहीं, किसी चीज में कोई सजावट नहीं।
वृद्ध भट्टाचार्य मधुसूदन किसी तरह दिन काट रहे हैं। शक्तिनाथ फूल तोड़ता, डाले हिलाता और पत्तियाँ नोचता हुआ अन्यमनस्क भाव से घूमने फिरने लगा। रोज शक्तिनाथ कुम्हारों के घर जाया करता है। आजकल उसका सरकार भैया बड़ी मेहनत से सबसे अच्छा खिलौना छांट कर उसके हाथ में दे देता है और कहता है कि लो महाराज जी, इसे तुम रंगो। शक्तिनाथ दोपहर तक उसी खिलौने के रंगता रहता है। शायद खूब अच्छा रंग जाता, फिर भी एक पैसे से अधिक कोई नहीं देता। लेकिन सरकार भैया उसे घर आकर कहते कि महाराज अच्छी तरह रंगा हुआ आपका खिलौना दो पैसे में बिक गया। इतना सुनते ही शक्तिनाथ मारे खुशी के फूला न समाता। इस गाँव के एक जमींदार कायस्थ हैं। देवताओं और ब्राह्मणों पर उनकी भक्ति बहुत अधिक है। उनके गृह देवता मदन मोहन की मूर्ति अनुपम है, जिसके साथ स्वर्ण रंजित राधा जी हैं। ऊँचे मंदिर में चांदी के उत्कृष्ट सिंहासन पर वृंदावन की लीला के कई अपूर्व और सुंदर चित्र दीवारों पर शोभायमान है। ऊपर किमखाब के चंदुओं के बीचों बीच सैकड़ों बत्ती वाला झाड़ लटक रहा है। एक तरफ़ संगमरमर की वेदी पर पूजा की सामग्री सजी हुई है और पुष्प, चंदन, नैवेद्य आदि से मंदिर सजा रहता है। शायद स्वर्ग सुख और सौंदर्य को याद रखने के लिए इस मंदिर की हवा फूलों और पूजा से सुगंध सिक्त होकर परिवेश को शुद्ध और स्वच्छ कर रही होती है। बहुत दिन पहले की बात कह रहा हूँ। जमींदार राजनारायण बाबू ने प्रौढ़ता की हद में कदम रखते ही सबसे पहले यह समझा कि जीवन की छांव धीरे धीरे धुंधली पड़ती जा रही है। जिस दिन एक सुबह सर्वप्रथम यह जाना कि जमींदारी और धन दौलत की मियाद शायद दिन ब दिन घटती जा रही है, सबसे पहले मंदिर के एक कोने में खड़े रहकर उन्होंने काफ़ी अनुपात में आँसू बहाए थे। मैं उस दिन की बात कर रहा हूँ। उस समय उनकी इकलौती बच्ची अपर्णा पाँच वर्ष की थी। पिता के पैरों के पास खड़ी वह एकाग्र मन से सब देखा करती। मधुसूदन भट्टाचार्य मंदिर के उस काले खिलौने को चंदन से चर्चित कर रहे हैं, फूलों से सिंहासन सजा रहे हैं और उसी की स्निग्ध सुगंध आशीर्वाद की तरह मानो उन्हें स्पर्श करती रहती है और इस मंगलोत्सव को वह अकारण ही तन्मय होकर देखती रहती। स्नेह स्नेह अपर्णा बड़ी होने लगी, जैसे हिंदू परिवार की लड़की ईश्वर की धारणा अपने हृदय पाताल पर बसा लेती है, वैसे ही वह भी करने लगी। उस मंदिर को अपने पिता की निष्ठा का उपादेय मानकर वह उसमें रची बसी अपने प्रत्येक काम और खेल कूद में इन्हीं भावों की निमग्नता प्रमाणित करती रहती। दिन भर वह मंदिर के आसपास बनी रहती। एक भी सूखा घास का तिनका, सूखा फूल मंदिर में पड़ा उससे सहन न होता था। कहीं एक बूंद भी यदि पानी गिर जाता तो उसे अपने कपड़ों के किनारे से पोंछ डालती। राजनारायण की देवनिष्ठा को लोग दिखावा समझते, किंतु अपर्णा की देव सेवा परायणता की उस सीमा को पार करने लगी। बासी फूल अब पुष्प पात्र में न समाते, दूसरा बड़ा पात्र मंगवाया गया। चंदन की पुरानी कटोरी बदल दी गई। भोग और नैवेद्य की मात्रा पहले से बहुत बढ़ गई। यहाँ तक कि नित्य नवीन पूजा का आयोजन व उसकी निर्दोष व्यवस्था करने के झंझट से बूढ़े पुरोहित तक घबराने लगे। जमींदार राजनारायण यह सब देख सुनकर भक्ति और स्नेह से गदगद होकर कहने लगे कि देवता ने मेरे घर में आपकी सेवा के लिए स्वयं लक्ष्मी को भेज दिया है, कोई कुछ मत कहो। समय आने पर अपर्णा का विवाह निश्चित हो गया। इस डर से कि अब मंदिर छोड़कर कहीं और जाना पड़ेगा, उसके सुंदर मुख की हँसी बेसमय ही गायब हो गई। मुहूर्त नजदीक आ रहा है, उसे ससुराल जाना ही होगा। जैसे बिजली को वर्षा की काली घटाएँ सब प्रयास अपने अंतरतम में छिपाकर अवरुद्ध गौरव के भार से स्थिर हो बरसने के लिए कुछ देर नभ में स्थिर कर देती हैं। वैसे ही स्थिर भाव से अपर्णा ने भी एक दिन सुना कि उसकी शादी का मुहूर्त आज आ गया है। उसने अपने पिता से कहा, बाबूजी, मैं भगवान की सेवा का जो प्रबंध किए जा रही हूँ उसमें किसी तरह की त्रुटि न आने पाए। वृद्ध पिता ने रोते हुए कहा, ठीक है बेटी, कोई त्रुटि न होगी। अपर्णा चुपचाप चली गई। उसकी माँ इस दुनिया में नहीं थी, वह रो न सकी। बूढ़े पिता की दोनों आंखों में आंसू भरे हैं, क्या वह उन्हें रोक सकती है? इसके बाद अपने दुखी दृढ़ हृदय को पौरुष शुष्क हंसी से ढांप कर घोड़े पर सवार होते वीर योद्धा की तरह अपना आंगन छोड़कर अनजाने कर्तव्य को सिर माथे रखकर वहां से चल दी। अपने उद्दोलित आंसू को पोंछते हुए उसे ध्यान आया कि वह पिता के आंसू पोंछकर तो आई ही नहीं, उसका हृदय रो रो कर न जाने लगातार कितनी ही शिकायतें करने लगा। एक तो वैसे ही उसका मन सैकड़ों कष्टों से दुखी था, उस पर आजन्म परिचित आरती के आह्वान शब्द ने उसके कानों में मर्मांतक निराशा का हाहाकार मचा दिया। छटपटाती हुई अपर्णा पालकी का द्वार खोलकर संध्या के धुंधले में से देखने लगी। छाया निबिड़ ऊंची एक देवदार की चोटी पर उस परिचित मंदिर के समुन्नत शिखर की कल्पना मन में आते ही वह उच्छ्वासित उद्वेग से रो पड़ी। ससुराल से आई एक दासी पालकी के पीछे चली आ रही थी। झटपट उसके पास आकर बोली, छी बहू जी, इस प्रकार क्या रोना चाहिए? ससुराल कौन नहीं जाता? अपर्णा ने दोनों हाथ से मुंह ढककर रोना बंद करके पालकी के दरवाजे बंद कर दिए। ठीक समय पर मंदिर के अंदर खड़े होकर उसके पिता राजनारायण मदन मोहन भगवान के सामने धूप दीप और आंसुओं से धुंधली हुई एक देवमूर्ति के अनिग्ध सुंदर मुख पर अपनी प्रिय विवाहिता पुत्री की छवि देख रहे थे।
अब अपर्णा अपने स्वामी के घर रहती है। वहाँ उसके इच्छाहीन पति ने संभाषण में जरा भी आवेश और जरा भी उत्सुकता प्रकट नहीं की। प्रथम प्रणय का स्निग्ध संकोच और मिलन की सरस उत्तेजना जैसी कोई भी कोशिश उसके उदास पड़े नयनों में पहली सी चमक वापस न ला सकी। शुरू से ही पति पत्नी दोनों ही एक दूसरे के सामने किसी ज्ञान अपराध के अपराधी से बने रहे। एक दिन बहुत रात बीत जाने पर अमरनाथ ने धीरे से पुकार कर कहा, अपर्णा, तुम्हें यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता? अपर्णा जाग रही थी, बोली, नहीं। अमर, मायके जाओगी? अपर्णा, हाँ, जाऊँगी। अमर, कल जाना चाहती हो? अपर्णा, हाँ। शुद्ध अमरनाथ यह उत्तर सुनकर अवाक रह गया। अगर जाना न हो सके तो? अपर्णा ने कहा, तब जैसे हूँ वैसे ही रहूँगी। इसके बाद कुछ देर तक दोनों पति पत्नी चुप रहे। अमर ने बुलाया, अपर्णा। अपर्णा ने अन्यमनस्क भाव से कहा, क्या है, मेरी क्या तुम्हें कोई जरूरत नहीं? अपर्णा ने कपड़े से सर्वांग अच्छी तरह ढककर आराम से सोते हुए कहा, इन सब बातों से बड़ा झगड़ा होता है, ये सब बातें न करो। झगड़ा होता है? कैसे जाना? जानती हूँ, मेरे मायके में मंझली भाभी और मंझले भैया में इसी बात को लेकर झगड़ा होता था। मुझे लड़ाई झगड़ा पसंद नहीं है। इन बातों को सुनकर अमरनाथ उद्वेलित हो गया। अंधेरे में टटोलता जैसे वह इस बात को जानने का प्रयास कर रहा था कि अचानक उसके हाथ में वह बात आ गई तो बोला, आओ अपर्णा, हम भी झगड़ा करें। इस तरह रहने के बजाय तो लड़ाई झगड़ा करना लाख गुना अच्छा है। अपर्णा स्थिर भाव से बोली, छी, झगड़ा क्यों करने चले, तुम सो जाओ। इसके बाद अपर्णा सारी रात जागती रही या सो गई, अमरनाथ रात भर जाग कर भी न समझ सका। सुबह से शाम तक अपर्णा का सारा दिन काम काज और जप तप में बीत जाता। रस रंग और हँसी मजाक में उसका मन रमता न देखकर उसके बराबर की लड़कियों ने मजाक मजाक में उसे क्या क्या न कहना शुरू कर दिया। नंदे उसे गुसाई जी कहकर खिल्ली उड़ाती तो भी वह उनके टोले में घुल मिल न सकी। बार बार यही सोचती थी कि नाहक ही दिन बीतते जाते हैं। और एक उसका वह अदृश्य आकर्षण जिससे उसका प्रत्येक रक्तकण पितृ प्रतिष्ठित उस मंदिर की ओर भाग जाने के लिए बेचैन रहता। पूर्णिमा में समुद्र की लहरों सा मन हृदय के सभी कूल उपकूल दिन रात पछाड़े खाता उद्वेलित ही रहता। उसे कैसे रोका जाए? घर गृहस्थी के काम से या छोटे मोटे हास परिहास से? उसका दुखित मन भारी भ्रांति को लेकर आप ही आप चक्कर घिनी बन रहा है। ऐसे में उसके पास पति का लाड़ प्यार और स्नेह, परिवार वर्ग का प्रति संभाषण कैसे पहुंच सकेगा? किसी तरह वह समझे कि कुमारी की देश सेवा से नारीत्व के कर्तव्य का सारा प्रयोजन पूरा नहीं किया जा सकता।
अमरनाथ के समझने की भूल है। एक दिन वह उपहार की वस्तुएँ लेकर अपनी पत्नी के पास आया। दिन के तकरीबन नौ दस बज रहे होंगे। स्नान आदि से निवृत्त होकर अपर्णा पूजा के लिए जा रही थी। यथासंभव मधुर कंठ से अमरनाथ ने कहा, अपर्णा, तुम्हारे लिए उपहार लाया हूँ, कृपा कर लोगी क्या? अपर्णा ने मुस्कुराते हुए कहा, लूँगी क्यों नहीं? अब क्या कहना था? अमरनाथ के हाथ चाँद आ गया। वह खुशी से एक सुंदर रुमाल में लिपटे हुए सूफियाना डब्बे का ढक्कन खोलने लगा। ढक्कन के ऊपर सुनहरे अक्षर में अपर्णा का नाम लिखा हुआ था। अब अपर्णा का चेहरा देखने के लिए उसने अपर्णा के मुँह की तरफ़ देखा तो उसे ऐसा लगा कि अपर्णा उसकी तरफ़ वैसे ही देख रही है, जैसे कोई आदमी कांच की नकली आँख लगाकर देखता है। यह देख उसका सारा उत्साह क्षण भर में बुझ गया और अर्थहीन एक बूंद सूखी हँसी से वह अपने आप को छिपाने लगा। शर्म के मारे गड़ जाने पर भी उसने बक्से का ढक्कन खोलकर कई सुगंधित तेलों की शीशियाँ और न जाने क्या क्या चीज़ें निकालनी शुरू की। परंतु अपर्णा ने उसे रोक कर कहा, क्या ये सब मेरे लिए लाए हो? अमरनाथ की बजाय जैसे किसी दूसरे ने जवाब दिया हाँ तुम्हारे लिए ही लाया हूँ। दिलखुश की शीशियाँ। अपर्णा ने पूछा, बक्सा भी मुझे ही दे दिया क्या? ज़रूर। तो फिर क्यों फिजूल में इन्हें निकाल रहे हो? बक्से में ही रहने दो ना सब। अच्छा रहने देता हूँ। तुम लगाओगी ना? एकाएक अपर्णा की भवें सिकुड़ गईं। सारी दुनिया से लड़ाई करके उसका शत विक्षिप्त हृदय परास्त होकर वैराग्य ग्रहण कर चुपचाप एकांत में जा बैठा। अचानक उस पर स्नेह के इस अनुनय ने भद्दे उपहास का आघात किया। विचलित होकर उसने उसी वक्त प्रतिघात करते हुए कहा, नष्ट नहीं होगा, रख दो। मेरे अलावा और भी बहुत से लोग इसका प्रयोग करना चाहते हैं। इतना कहकर अपर्णा उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना ही पूजा घर में चली गई और अमरनाथ व्याकुल हो उस अस्वीकृत उपहार पर हाथ धरे उसी तरह बैठा रहा। पहले उसने मन ही मन हज़ार बार स्वयं को निर्बोध कहकर अपमानित किया, फिर बाद में उसने गहरी सांस भरकर कहा, अपर्णा, तुम पत्थर हो। उसकी आँखों में आँसू भर आए। वह वहीं बैठा बैठा आँखें पोंछने लगा। अपर्णा यदि साफ़ साफ़ कहकर इनकार कर देती तो बात कुछ और ही प्रभाव डालती। वह जो इनकार किया भी तो अस्वीकृति की सारी कालिख उसके देह पर पुत गई है। इसका प्रतिकार वह कैसे करे? क्या वह अपर्णा को उसके पूजा के आसन से खींचकर ले आए और उसके सामने उन सभी उपेक्षित उपहारों को पाँव से मार मार कर तोड़ फोड़ दे और उसके सामने दृढ़ प्रतिज्ञा करे कि वह अब उसका कभी मुँह न देखेगा? वह क्या करे, कितना करे और क्या कहे? कहाँ लापता होकर चला जाए? क्या भस्म रमाकर साधु संत हो जाए और कभी अपर्णा के दुर्दिनों में आकर उसकी रक्षा करे? इस तरह संभव असंभव सब प्रकार के उत्तर प्रत्युत्तर और वाद प्रतिवाद उसके अपमानित मस्तिष्क में व्याकुलता के साथ पैदा होने लगे। परिणाम यह हुआ कि वह उसी जगह और उसी तरह बैठा रोने लगा। किंतु किसी भी तरह उसके आदि से अंत तक उसके उद्विग्न संकल्पों की लंबी फहरिस्त खत्म न हो सकी। उस घटना के दो दिन और दो रातें व्यतीत हो गईं।
अमरनाथ घर सोने नहीं आया। उसकी माँ को जब यह बात मालूम हुई तब उन्होंने बहू को बुलाकर थोड़ा बहुत डांटा डपटा और पुत्र को बुलाकर समझाया बुझाया। ददिया सास भी इस मौके पर जरा मजाक उड़ा गई। इस तरह सात पाँच में बात हल्की पड़ गई। रात को अपर्णा ने अपने पति से क्षमा याचना की और कहा, अगर मैंने आपके मन को कष्ट पहुंचाया हो तो मुझे क्षमा कर दीजिए। अमरनाथ बात नहीं कर सका। पलंग के एक किनारे पर बैठकर बिछौने के चादर को बार बार खींचकर उसे सीधा साफ करने लगा। उसके सामने ही अपर्णा खड़ी थी। उसके चेहरे पर म्लान मुस्कान थी। उसने फिर कहा, क्षमा नहीं करोगे? अमरनाथ ने सिर नीचा किए किए ही कहा, क्षमा किस लिए? क्षमा करने का मुझे क्या अधिकार है? अपर्णा ने पति के दोनों हाथों को अपने हाथों में लेकर कहा, ऐसी बात मत कहो, तुम मेरे स्वामी हो, तुम्हारे नाराज होने से मेरा गुजारा कैसे होगा? तुम क्षमा न करोगे तो मैं कहाँ खड़ी होंगी? किस लिए गुस्सा हो गए हो बताओ? अमरनाथ ने शांत होकर कहा, गुस्सा तो नहीं हुआ हूं। नहीं हुए? नहीं तो? अपर्णा को कलह क्लेश पसंद न था, इसीलिए विश्वास न होते हुए भी उसने विश्वास कर लिया और बोली, तो फिर ठीक है। इसके बाद वह एक तरफ होकर सो गई। लेकिन अमरनाथ को इससे बड़ी हैरानी हुई। वह दूसरी ओर मुंह फेर कर मन ही मन तर्क वितर्क करने लगा कि इस बात पर उसकी पत्नी ने कैसे विश्वास कर लिया। मैं जो दो दिन घर नहीं आया, मिला नहीं, फिर भी मैं गुस्सा नहीं हुआ हूँ। क्या यह विश्वास करने की बात है? इतनी बड़ी घटना इतनी जल्दी समाप्त होकर बेकार हो गई। इसके बाद जब उसने समझा कि अपर्णा सचमुच सो गई है, तब वह एकदम उठकर बैठ गया और बिना किसी दुविधा के आवाज लगाई, अपर्णा तुम सो रही हो क्या? ओ अपर्णा। अपर्णा जाग गई और बोली, बुला रहे हो? हाँ, कल मैं कलकत्ता जाऊंगा। कहाँ? यह बात पहले तो नहीं की। इतनी जल्दी तुम्हारे कॉलेज की छुट्टियां खत्म हो गई और दो चार दिन नहीं रह सकते? नहीं, अब रहना नहीं हो सकता। अपर्णा ने कुछ सोचकर फिर पूछा, तब क्या तुम मुझसे नाराज होकर जा रहे हो? बात सच थी, अमरनाथ भी जानता है, पर मन इस बात को न मान सका। संकोच ने मानो उसकी धोती का किनारा पकड़कर उसे वापस बुला लिया। उसे शक हुआ कि कहीं अपना निकम्मापन प्रमाणित कर वह अपर्णा के सम्मान को चोट न पहुंचा दे। इस तरह उत्सुकता विहीन नारी निश्चेष्टता ने उसे विमोहित कर दिया। पतित्व का जितना तेज उसने अपने स्वाभाविक अधिकार से प्राप्त किया था, उससे अपर्णा ने इन चार महीनों में धीरे धीरे खींचकर निकाल दिया है। अब वह गुस्सा भी दिखाए तो किस बूते पर? अपर्णा ने फिर कहा, नाराज होकर कहीं चले न जाना, नहीं तो मेरे मन को बहुत चोट पहुंचेगी।
अमरनाथ सच झूठ के सम्मिश्रण से जो भी कह सका उसका मतलब था कि वह नाराज़ नहीं हुआ है और इसे सिद्ध करने के लिए सोचा कि दो तीन दिन और रहकर जाएगा। रहा भी दो दिन, परंतु जैसे रुका था उसमें विजय होने की एक शर्मनाक बेचैनी उसके मन में बनी रही। आंधी पानी आने से एक लाभ होता है कि आसमान स्वच्छ हो जाता है, किंतु बूंदा बांदी से बादल तो साफ़ नहीं होते। उल्टे पैरों में कीचड़ और हर तरफ़ बेमजा भाव बढ़ जाता है। अपने घर से जो कीचड़ लपेटकर अमरनाथ कलकत्ते आया, परिचितों के सामने अपने कीचड़ भरे पाँव निकालने में भी शर्मिंदगी महसूस होने लगी। न तो उसका पढ़ने लिखने में मन लगता और न ही हंसने खेलने में तबीयत मानती। यहाँ रहने की भी इच्छा नहीं होती, घर जाने को भी मन न मानता। उसके सीने में मानो असहाय वेदना का बोझ लद गया, जिसे धकेलने में उसके विकल हृदय की पसलियाँ आपस में टकरा रही हैं, किंतु सब कोशिशें नाकाम। इसी अंतर्वेदना के चलते एक दिन वह बीमार पड़ गया। बीमारी की खबर मिलते उसके माँ बाबा कलकत्ता आ गए, पर अपर्णा को साथ न लाए। ऐसा नहीं कि अमरनाथ को ऐसी आशा थी, फिर भी उसका दिल बैठ गया। बीमारी सतत बढ़ती गई। ऐसे में शायद उसे अपर्णा को देखने की इच्छा होती, किंतु अपने मुँह से यह बात बोल न सका। माँ बाबा भी न समझ पाए, केवल परहेज और डॉक्टर और वैद्य। अंत में उसने इन सब के हाथों से मुक्ति पा ली। एक दिन उसका देहांत हो गया। विधवा होकर अपर्णा सन्न रह गई। उसके सारे शरीर में रोमांच हुआ और एक भीषण संभावना उसके मन में पैदा हुई कि शायद सब उसी की कामना का फल है। शायद इतने दिनों से वह मन ही मन यही चाहती थी। अंतर्यामी ने इतने दिनों बाद उसकी कामना पूरी की है। बाहर उसे अपने पिता के ज़ोर ज़ोर से रोने का स्वर सुनाई दिया। क्या यह सपना है? वे कब आए? अपर्णा ने मकान की खिड़की खोली और झाँक कर देखा। सचमुच ही राजनारायण बाबू बच्चों की तरह ज़मीन पर पड़े रो रहे हैं। पिता की देखा देखी अब वह भी घर के अंदर ज़मीन पर लौट गई और आंसुओं से ज़मीन भिगोने लगी। संध्या होने में ज़्यादा देर न थी। अपर्णा के पिता ने उसे छाती से लगाते हुए कहा, बेटी अपर्णा। अपर्णा ने भी रोते रोते जवाब दिया, पिताजी, तेरे मदन मोहन ने तुझे बुलाया है बिटिया। चलो बाबूजी, वहीं चले। चलो बिटिया, चलो। कहते हुए राजनारायण बाबू ने स्नेह से अपनी बेटी का माथा चूमा और इसके साथ ही छाती से सारा दुख पोंछकर मिटा दिया और फिर बेटी का हाथ थामे दूसरे दिन अपने घर आ गए। अंगुली के इशारे से दिखाते हुए बोले, वह है बेटिया तेरा मंदिर और वे हैं तेरे मदन मोहन। निर्लिप्त भाव, अपर्णा वैधव्य वेश में कुछ और ही तरह की दिखाई दी, जैसे सफ़ेद कपड़ों और रूखे बालों में वह और भी अच्छी दिखने लगी। उसने पिता की बात पर बहुत विश्वास किया। सोचने लगी देवता के आह्वान से ही वह वापस आई है। मानो इसीलिए भगवान के मुख पर हँसी है। उसे लगने लगा मानो वह इस धरा से कहीं ऊँचे पहुँच गई है। जो पति अपने मरने से उसे इस धरा से इतना ऊँचा रख गया है, उस मृत पति को सौ सौ बार वंदन करके अपर्णा ने उसके लिए अक्षय स्वर्ग की कामना की। शक्तिनाथ एकाग्र चित्त से मूर्तियाँ बना रहा था। पूजा करने के बजाय उसे मूर्तियाँ बनाना कहीं अच्छा लगता था। कैसा रूप, कैसी नाक, कैसे कान और कैसी आँखें होने चाहिए, कौन सा रंग अधिक खिलेगा, यही उसकी विवेचना का विषय होता। किस चीज़ से पूजा करनी चाहिए और किस मंत्र का जाप, इन सब छोटे विषयों पर उसका ध्यान ही न था। वास्तव में वह अपने आप को आगे बढ़ाकर सेवक के स्थान पर आ गया था। फिर उसके पिता ने उसे आदेश दिया, शक्तिनाथ, आज मुझे बहुत ज़ोर का बुखार है, जमींदार के घर जाकर तुम ही पूजा करा आओ। शक्तिनाथ ने कहा, अभी मूर्तियाँ बना रहा हूँ। बूढ़े असहाय पिता ने गुस्से से कहा, लड़कों वाला खेल अभी रहने दो बेटा, पहले पूजा का काम कराओ। पूजा के मंत्र पढ़ने में उसे जरा भी मन न लगता था, उसे जाना ही पड़ा। पिता के आदेश से नहाकर चद्दर और अंगोछा कंधे पर डालकर वह देव मंदिर में आ खड़ा हुआ। इसके पहले भी वह कई बार इस मंदिर में पूजा करने आया है, किंतु ऐसी अनोखी बात उसने कभी नहीं देखी। फूलों की इतनी सुगंध, इतना धूप सुगंध का आडंबर, इतना ज़्यादा भंग और नैवेद्य। उसे बड़ी चिंता हुई कि इतना सब लेकर वह क्या करेगा, किस तरह किस किस की पूजा करेगा। सबसे ज़्यादा हैरानी उसे अपर्णा को देखकर हुई। यह कौन है, कहाँ से आई, इतने दिनों तक कहाँ थी यह? अपर्णा ने पूछा। तुम भट्टाचार्य के बेटे हो? शक्तिनाथ ने कहा। हाँ, तो पैर धोकर पूजा करने बैठो। बैठा तो शक्तिनाथ शुरू में ही भूल गया, एक भी मंत्र उसे याद न रहा। इसमें उसका मन ही नहीं और विश्वास भी नहीं। सिर्फ यही सोच रहा था कि यह कौन है, क्यों इतना रूप है इसके पास, किस लिए यहाँ बैठी है, आदि आदि। पूजा की पद्धति में उलटफेर होने लगा। विज्ञ निरीक्षक की भांति पीछे बैठी अपर्णा सब समझ गई कि कभी घंटा बजाकर, कभी फूल चढ़ाकर, कभी नैवेद्य पर जल छिड़ककर यह अनाड़ी पुरोहित पूजा का मात्र ढोंग कर रहा है। इन बातों को सतत देखते देखते अपर्णा इन्हें अच्छी तरह समझती थी। शक्तिनाथ भला उसे कहीं धोखा दे सकता था। पूजा समाप्त होने पर अपर्णा ने कठोर वाणी में कहा, तुम ब्राह्मण के बेटे हो, पूजा कराना भी नहीं जानते। शक्तिनाथ ने कहा, जानता हूँ। खाक जानते हो? शक्तिनाथ ने विह्वल होकर उसके मुंह की तरफ देखा, फिर वह चलने को तैयार हुआ। अपर्णा ने उसे रोककर कहा, महाराज, यह सब सामग्री बांध कर ले जाओ, फिर कल यहाँ न आना, तुम्हारे पिता अच्छे हो जाएं तो वे ही आएंगे। अपने हाथ से सारी सामग्री उसने चादर अंगोछे में बंधवा कर उसे विदा कर दिया। मंदिर के बाहर आकर शक्तिनाथ को बार बार कपकपी लगने लगी। इधर अपर्णा ने फिर से नए सिरे से पूजा का आयोजन करके दूसरे ब्राह्मण को बुलाकर पूजा करवाया।
एक महीना बीत गया। आचार्य यदुनाथ जमींदार राजनारायण बाबू को समझाकर कहने लगे, आप तो सब कुछ समझते हैं। बड़े मंदिर की यह वृहद पूजा मधुर भट्टाचार्य के बेटे से किसी भी प्रकार नहीं हो सकती। राजनारायण बाबू ने उनकी बात का समर्थन करते हुए कहा, बहुत दिन हुए अपर्णा ने भी यही बात कही थी। आचार्य ने अपने चेहरे को गंभीर बनाकर कहा, सो तो कहा ही होगा, वह ठहरी साक्षात लक्ष्मी स्वरूपा, उनसे कुछ छिपा थोड़े ही रह सकता है। जमींदार बाबू का भी ठीक ऐसा ही विश्वास है। आचार्य कहने लगे, पूजा चाहे मैं करूँ या कोई और करे, उत्तम आदमी होना चाहिए। मधुर भट्टाचार्य जब तक जीवित थे, तब तक उन्होंने पूजा की। अब उनके पुत्र का पुरोहित करना सही है, किंतु वह तो उत्तम व्यक्ति नहीं, वह सिर्फ़ पेंट रंगना जानता है, खिलौने बना सकता है, पूजा पाठ कुछ नहीं जानता। राजनारायण ने स्वीकृति दे दी, पूजा आप करें। फिर एकदम से बोल उठे, पर अपर्णा से एक बार पूछ कर देखूँ। अपने पिता के मुँह से यह शब्द निकलते ही अपर्णा ने सिर हिलाया और बोली, ऐसा भी कहीं होता है? ब्राह्मण का बेटा बेसहारा ठहरा, उसे कहाँ भेज दिया जाए? जैसे जानता है वैसे ही पूजा करेगा, भगवान उसी से संतुष्ट हो जाएँगे। बेटी की बात सुनकर राजनारायण बाबू की सचेतना जागी। वे बोले, मैंने इतना तो सोचकर देखा ही नहीं बेटी, तुम्हारा मंदिर है, तुम्हारी पूजा है, तुम्हारी जैसी इच्छा हो वैसे करो, जिसे चाहो यह काम उसी को सौंप दो। इतना कहकर राजनारायण बाबू चले गए। अपर्णा ने शक्तिनाथ को बुलाकर उसी को पूजा का भार सौंप दिया। अपर्णा की फटकार खाने के बाद वह इधर आया ही नहीं था। इस बीच में उसके पिता की मृत्यु हो गई। इस समय वह भी बीमार था। सूखे चेहरे पर दुख और अवसाद का चिन्ह देखकर अपर्णा को दया आ गई। वह बोली, तुम जैसे जानते हो वैसे ही पूजा करना, उसी से भगवान तृप्त हो जाएँगे। अपर्णा के स्नेह सिक्त शब्द को सुनकर उसमें हिम्मत आ गई। वह मन लगाकर सावधानी पूर्वक पूजा करने लगा। समाप्त होने पर अपर्णा ने वह जितना खा सकता था उतना खुद ही बांधकर उससे कहा, अच्छी पूजा की है महाराज, क्या तुम अपने हाथ से भोजन बनाते हो? किसी दिन बना लेता हूँ, किसी दिन जब बुखार आ जाता है उस दिन नहीं बना सकता। तुम्हारे यहाँ कोई और नहीं है? नहीं। शक्तिनाथ के चले जाने पर अपर्णा ने उसके प्रति कहा, आहा बेचारा। इसके बाद देवता के सामने हाथ जोड़कर उसके लिए प्रार्थना की, भगवान इनकी पूजा से तुम संतुष्ट होना, यह भी लड़का है, इसकी त्रुटियों पर ध्यान न देना। उस दिन से अपर्णा रोज दासी को भेजकर उसकी जानकारी लेती रहती, वह क्या खाता है, क्या करता है, या उसे किस चीज की जरूरत है। उस बेसहारा ब्राह्मण कुमार को परोक्ष रूप से आश्रय देकर उसने उसका भार स्वेच्छा से अपने ऊपर ले लिया।
और उसी दिन से इन दोनों किशोर किशोरी ने अपने भक्ति, स्नेह व मूल भ्रांति सभी एक करके इस मंदिर का आश्रय लेकर जीवन के शेष कामों को अपने से पूरी तरह छोड़ दिया। जब शक्तिनाथ पूजा करता, अपर्णा मन ही मन उसका सहज अर्थ देवता को समझा देती। शक्तिनाथ सुगंधित फूल हाथ से उठाता, अपर्णा अंगुली से दिखाकर बताती जाती। वह कहती, महाराज, ऐसे सिंहासन सजाओ तो देखो बहुत सुंदर लगेगा। इस तरह इस विशाल मंदिर का वृहद काम चलने लगा। यह देख सुनकर आचार्य ने कहा, बच्चों का खिलवाड़ हो रहा है। बूढ़े राजनाथ बाबू ने कहा, किसी भी तरह से हो, बेटी अपनी बात को भूली रहे तो अच्छा है। रंगमंच पर जैसे पहाड़ पर्वत एक ही क्षण में गायब होकर वहां राजमहल कहीं से आकर खड़ा हो जाता है और लोगों की सुख संपदा में दुख दैन्य तक के निशान मिट जाते हैं, वैसे ही शक्तिनाथ के जीवन में भी हुआ। पहले तो उसे पता ही न चला कि वह जाग रहा है या सो रहा है, या कब सोकर सुख स्वप्न देख रहा है या नींद में दुस्वप्न देख रहा है और अब सहसा जागकर उठ गया है। फिर भी उसके पहले वाले विक्षिप्त खिलौने बीच बीच में उसे इस बात की याद दिलाकर कहते कि इस दायित्वहीन देवसेना की सोने की कड़ी ने उसके पूरे शरीर को जकड़ लिया है और रह रहकर वह झंझना उठती है। वह अपने स्वर्गीय पिता को याद किया करता और अपनी स्वच्छंदता की बात सोचा करता। उसे लगता मानो वह बिक गया है, अपर्णा ने उसे खरीद लिया है। इस प्रकार अपर्णा के स्नेह ने क्रमशः मोह की तरह धीरे धीरे उसे आच्छन्न कर दिया। अचानक एक दिन शक्तिनाथ का ममेरा भाई वहां आया। उसकी बहन की शादी थी। मामा कलकत्ता में रहते हैं। अभी समय अच्छा है तो सुख के समय भांजे की याद आई है, जाना होगा। शक्तिनाथ को यह बात अच्छी लगी कि कलकत्ता जाना होगा। सारी रात वह भैया के पास बैठे बैठे कलकत्ते की कहानी, शोभा की बातें, समृद्धि का वर्णन सुनता रहा और सुनते सुनते मुग्ध हो गया। दूसरे दिन मंदिर जाने की उसकी इच्छा नहीं हुई। सवेरा होते ही देखा कि अपर्णा ने उसे बुलावा भेजा है। शक्तिनाथ ने जाकर कहा, आज मैं कलकत्ता जाऊंगा, मामा ने बुलाया है। इतना कहकर वह संकुचित होकर खड़ा हो गया। अपर्णा कुछ देर चुप रही, फिर बोली, कब तक वापस आओगे? शक्तिनाथ ने डरते हुए कहा, मामा कह देंगे तब चला आऊंगा। इसके बाद अपर्णा ने कुछ नहीं पूछा। फिर वही यदुनाथ आचार्य आकर पूजा करने लगे और उसी तरह अपर्णा पूजा देखने लगी, किंतु कोई बात कहने की जरूरत नहीं हुई, न ही कुछ कहने की इच्छा भी थी। कलकत्ते की चहल पहल देखकर शक्तिनाथ बहुत खुश हुआ। कुछ दिन हंसी खुशी में बीत जाने पर फिर उसका मन घर जाने के लिए बेचैन होने लगा। लंबे और आलसी दिन अब उससे बिताए नहीं बीतते। वह सपने देखने लगा। अपर्णा उसे बुला रही है और उत्तर न पाकर नाराज भी हो रही है। आखिर एक दिन उसने अपने मामा से कहा, मैं घर जाऊंगा। मामा ने मना किया, वहां जंगल जाकर क्या करोगे, यहीं रहकर पढ़ो लिखो, मैं तुम्हारी नौकरी लगवा दूंगा। शक्तिनाथ सिर हिलाकर चुप हो गया। मामा ने कहा, तो जाओ। बड़ी बहू ने शक्तिनाथ को बुलाकर कहा, बाबू क्या कल चले जाओगे? शक्तिनाथ ने उत्तर दिया, हाँ जाऊंगा।
अपर्णा के लिए मन तड़प रहा है ना? शक्तिनाथ ने कहा हाँ। कुछ देर बाद उसने सिर झुकाते हुए कहा, खूब सेवा करती है। बड़ी बहू मन ही मन मुस्कुराई। अपर्णा की बातें उसने पहले ही सुन रखी थी और शक्तिनाथ ने स्वयं ही बतलाई थी। वह बोली तो बाबू साहब ये दो चीज़ें लेते जाओ, उसे देना वह और भी प्यार करेगी। उसने एक शीशी का ढक्कन खोला, थोड़ा सा दिलखुश सेंट उस पर छिड़क दिया। उसकी सुगंध से शक्तिनाथ पुलकित हो उठा और दोनों शीशियों को चादर के किनारे में बांधकर दूसरे ही दिन वापस आ गया। शक्तिनाथ आकर मंदिर में पहुँचा। पूजा समाप्त हो चुकी थी। एसेंस की शीशियाँ चादर में बंधी हुई थी। पर इन कई दिनों में अपर्णा की निकटता उससे काफ़ी कम हो गई थी। शीशियाँ देने की उसकी हिम्मत नहीं पड़ी। वह इनके लिए मुँह खोल ही न पाया कि तुम्हारे लिए कलकत्ते से बड़ी इच्छा से लाया हूँ। सुगंध से तुम्हारे देवता तृप्त होते हैं, तुम भी हो जाओगी। सात दिन बीत गए। वह रोज अपनी चादर में शीशियाँ बांधकर ले जाता और वापस ले आता। बाद में बड़े करीने से उसे उठाकर रख देता। अगर अपर्णा पहले की तरह उसे बुलाकर कुछ पूछती तो शायद वह अपना उपहार दे देता, किंतु ऐसा कोई अवसर ही न आया। आज दो दिन से उसे बुखार है, फिर भी डरते डरते पूजा कराने आ जाता है। किसी अनजानी आशंका से वह अपनी पीड़ा की बात कभी न कह सका, किंतु अपर्णा ने पता करवा लिया कि दो दिन से शक्तिनाथ ने कुछ खाया पिया नहीं है, फिर भी वह आता है। अपर्णा ने पूछा, महाराज, तुमने दो दिनों से कुछ खाया नहीं? शक्तिनाथ ने शुष्क मुँह से जवाब दिया, रात को रोज बुखार चढ़ जाता है। बुखार आता है? फिर नहा धोकर पूजा क्यों करने आते हो? शक्तिनाथ की आँखें नम हो गई। क्षण भर में वह सारी बातें भूल गया। चादर के छोर से गांठ खोल दोनों शीशियाँ निकालकर बोला, तुम्हारे लिए लाया हूँ। मेरे लिए? हाँ, तुम्हें सुगंध पसंद है ना? जैसे गर्म दूध आग की जरा सी गर्मी पाकर खौलने लगता है, ठीक वैसे ही अपर्णा के शरीर का खून खौल उठा। शीशियाँ देखकर वह पहचान गई थी। उसने कठोर आवाज़ में कहा, दो, और उन्हें हाथ में लेकर मंदिर के बाहर, जहाँ पूजा पर चढ़े बासी फूल पड़े रहते हैं, वहाँ जाकर फेंक दी। डर के मारे शक्तिनाथ का खून जम गया। कड़क आवाज़ में अपर्णा ने कहा, महाराज, तुम्हारे अंदर इतना कुछ भरा है, अब मेरे सामने ना आना, मंदिर की परछाई भी न लांगना। इसके बाद अपर्णा ने अपनी तर्जनी के इशारे से बाहर का रास्ता दिखाते हुए कहा, जाओ। शक्तिनाथ को गए आज तीन दिन हो गए। यदुनाथ सरकार फिर से पूजा कराने लगे। अपर्णा फिर मलिन चेहरे से पूजा देखने लगी, जैसे यह पूजा किसी और की हो और कोई दूसरा उसे संपन्न कर रहा हो। पूजा समाप्त करके अंगोछे में नैवेद्य बांधते हुए आचार्य जी ने गहरी सांस भरते हुए कहा, लड़का बिना इलाज के मर गया। आचार्य के चेहरे की ओर देखकर अपर्णा ने पूछा, कौन मर गया? तुमने सुना नहीं क्या? कई दिनों से बुखार में पड़ा वही मधु भट्टाचार्य का बेटा आज सवेरे मर गया। अपर्णा फिर उसका मुँह ताकती रही। आचार्य ने दरवाजे से बाहर आकर कहा, आजकल पाप के परिणाम स्वरूप मृत्यु हो रही है।
देवता के साथ दिल लगी चल सकती है बेटी? आचार्य चले गए। अपर्णा दरवाजे बंद कर कर ज़मीन पर माथा पटक पटक कर रोने लगी। हज़ार बार रोकर पूछने लगी, भगवान, किसके पाप से? बड़ी देर बाद अपर्णा उठकर अपनी आँखें पोंछकर बाहर आई। उन बासी फूलों में से स्नेह के दान को उठाकर माथे से लगा लिया। उसके बाद मंदिर में आकर उसे भगवान के पास रखकर बोली, भगवान, जिसे मैं न ले सकी उसे तुम ले लो। मैंने कभी अपने हाथ से पूजा नहीं की, आज कर रही हूँ। तुम मेरी पूजा स्वीकार करो और तृप्त हो जाओ। मेरे मन में अब कोई भी कामना नहीं है। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।